जी viewers welcome back good healthy morning हम बात कर रहे हैं बेनिफिट्स ऑफ फास्टिंग पे और उसके बीच में हम बात कर रहे हैं कि जिन लोगों को डायबिटीज़ होती है वो रोज़ा कैसे रख सकते हैं और डायबिटीज़ जो है कैसे उनकी कंट्रोल भी हो सकती है रोज़े से। डॉक्टर साहब ऐसा होता है?
ऐसा होता है बिल्कुल। इसमें फिर वही बात हम करेंगे कि तीन चीज़ें कंट्रोल हो जाती हैं रोज़ा रखने से।
हम्म।
एक तो कोलेस्ट्रॉल लेवल बेहतर हो जाता है, एक आपकी शुगर जो है वो थोड़ी बेहतर हो जाती है और ओवरऑल जो आपकी इम्यूनिटी है वो भी बेहतर होती है।
सही।
जी।
अच्छा डॉक्टर साहब हमें एक कॉल आई थी ब्रेक पे जाने से पहले थोड़ा उनका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दीजिए।
जी हाँ, बिल्कुल। आसफा ने हमें जो बताया कि उनको hypos on and off hypos की कंडीशन होती है और ओवरवेट भी बता रही हैं वो अपना।
अच्छा आसमा नाम था उनका।
आसमा।
हम्म।
और फिर वो थक भी जाती हैं जल्दी। और इसमें मैं दो चीज़ें उनसे कहूँगा कि वो इसको करवा कर लैब्स करवा कर इन्वेस्टिगेशंस करवा कर तो किसी भी अच्छे एंडोक्राइनोलॉजिस्ट को दिखाइए। ख़ास तौर पर जो है इसमें हाइपर इंसुलिनोमा होता है एक प्रॉब्लम जिसमें इनको फास्टिंग इंसुलिन लेवल्स करवाने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म।
और इसके साथ साथ हाइपोथायराइड लेडीज़ में इस एज में बहुत कॉमन है तो थायराइड प्रोफाइल भी ये कराएं और करवाने के बाद किसी एंडोक्राइनोलॉजिस्ट को दिखाइए ताकि वो रूल आउट कर सकें। इसको ये लाइटली ना लें।
अच्छा डॉक्टर साहब थोड़ा सा उन्होंने अपनी पॉलीसिस्टिक ओवरीज भी यहाँ मेंशन की थी तो जो पॉलीसिस्टिक ओवरीज होती हैं तो तब भी थोड़ा सा इंसुलिन का फंक्शन जो होता है वो थोड़ा सा डिफर करता है।
हम्म। इसमें चूँकि इंसुलिन रेजिस्टेंस जो है हमें ज़्यादा मिलता है ऐसी कंडीशन में तो उसमें भी जो है इंसुलिन लेवल्स को ज़्यादा नज़र आते हैं और यही वजूहात है कि इनको जी इसमें जो है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन में इंसुलिन रेजिस्टेंस अगर हमें ज़्यादा मिलेगा तो इंसुलिन लेवल ज़्यादा मिलेंगे और अगर जो है वो सिर्फ इंसुलिन रेजिस्टेंस नहीं है तो फिर हम सी पेप्टाइड लेवल से एवेलुएट कर लेते हैं कि इनके इंसुलिन लेवल कितने रहते हैं।
सही। हम्म। इंसुलिन लेवल ज़्यादा नज़र आता है।
लेकिन जो इनकी हिस्ट्री है उस लिहाज से ये पता चलता है कि इंसुलिन जो अपना काम ज़्यादा कर रही है इसी वजह से इनको हाइपोज फील होते हैं।
सही। अच्छा जो इंसुलिन ज़्यादा हो जाती है ब्लड में जो काम नहीं कर रही होती है तो उसके लिए मेटफॉर्मिन की फॉर्मुलेशंस दिए जाते हैं।
जी। मेटफॉर्मिन जो है वो बेसिकली हमारे पेरिफेरल टिश्यूज़ में इंसुलिन रेजिस्टेंस को रिड्यूस करती है और जितना भी ब्लड में आ, हमारे ग्लूकोज़ है उसकी एक्सेप्टेंस पेरिफेरल टिश्यूज़ में बढ़ा देती है।
हम्म। हम्म।
तो ये इसका मेजर रोल होता है। ये हाइपोग्लाइसीमिया नहीं करती, ये नॉर्मोग्लाइसीमिया रखती है सबका और इसको अगर कोई भी रिकमेंड करता है तो पी सी ओज़ में भी ये दी जाती है।
हाइपरग्लाइसीमिया नहीं करती। सही। एग्जैक्टली.
जी हाँ बिल्कुल।
तो वही इनसे यही पूछना चाहिए थी कि अगर ये मेडिसिन ले रही हैं तो उससे भी कोई प्रॉब्लम हो सकता है।
उससे हाइपोज नहीं होगी, अगर मेटफॉर्मिन ले रहे हैं तो उसमें नहीं हो रहा ऐसा।
हाइपोज नहीं होंगे। ये इनको कंफर्म हाइपोज हो रहे हैं?
इनको देखिए
जो एक तो बहुत मीठा खाने की अर्ज होती है, इंस्टिंक्ट होती है ना इंसान की, जब हाइपो होता है तो बहुत मीठा खाने की उसको अर्ज होती है।
जी हाँ बिल्कुल अर्ज होती है, बिल्कुल सही। तो इसमें एक और चीज़ है जिसको हम जो है वो क्या कहते हैं, इग्नोर नहीं कर सकते, which is thyroid profile, क्योंकि मुझे ये है कि हाइपोथायरॉयड जो है इस एज ग्रुप में बहुत, जैसे मैंने आपको पहले बताया होता है, तो उसको भी मद्देनज़र रखा जाए। उसमें भी ऐसा होता है, सुस्ती रहती है और काम में दिलचस्पी नहीं होती, वेट गेन होता है और एज इनकी आइडियल है उससे रिलेटेड।
हम्म। खुदा ना खास्ता।
खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता।
ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप मुझे एक बात बताइए, अक्सर ये होता है कि जब पेशेंट की ग्लूकोज लो होने लगती है, नॉर्मल लोगों की भी होने लगती है, और जब डायबिटीज़ वाले पेशेंट की ग्लूकोज लो होने लगती है, तो दोनों की ट्रीटमेंट में, दोनों की एकदम उसमें क्या फ़र्क होता है कि लोग कहते हैं अच्छा तुम एक काम करो, अपना काम छोड़ो और जाके लेट जाओ, is that enough?
नहीं, इसके लिए अगर ग्लूकोज कम हो रहा होता है तो जिस चीज़ की कमी है वो उसे प्रोवाइड करें।
तो नहीं, रोज़े की हालत में तो नहीं कर सकते ना?
यानी कि ग्लूकोज रोज़े की हालत में ये है कि रेस्ट कीजिए कीजिए ताकि हमारे अंदर जो बॉडी में ऑटो रेगुलेशन सिस्टम है कि इंसुलिन का जो ओपोनेंट है ग्लूकागॉन, वो अपना थोड़ा काम कर सके, तो उसको एक्टिवेट करने की थोड़ा रेस्ट करेंगे तो आपको एनर्जीज जो आप कैलोरीज यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ी कम हो जाएंगी और आपकी जो ऑटो रेगुलेशन से जो है वो कंपनसेशन मिल जाता है।
हम्म। वापस हाँ, ठीक है। पर डॉक्टर साहब, ये तो उन लोगों के लिए ना जो बिल्कुल नॉर्मल फंक्शन करते हैं, जिन जिनको डायबिटीज़ नहीं है, जो लोग बिल्कुल नॉर्मल है उनके साथ हम कह सकते हैं कि हाँ वो नॉर्मल हो जाएंगे, पर जो लोग डायबिटिक डायबिटिक हैं और वो हाइपो की तरफ जा रहे हैं तो क्या उनको रोज़ा तोड़ना चाहिए?
जी हाँ। हाइपो में अगर वो अर्ली स्टेज में है कि लाइट हेडेडनेस है तो उसी वक्त हम उनसे कहते हैं कि आप जो है वो रेस्ट कीजिए और नेक्स्ट डे के लिए जो फिर सहरी में जो है आपके जो खाने पीने का मामला है वो थोड़ा चेंज कीजिए।
हम्म। ठीक है।
और अगर जो है वो नेक्स्ट स्टेज पर जाते हैं कि उसमें ड्रेंच स्वेटिंग भी होती है तो फिर तो डेफिनेटली उनको मैनेज करना पड़ता है और उसमें हम आईवी उनको ग्लूकोज देते हैं।
हम्म।
और मैं तो अपने पेशेंट से यही कहता हूँ कि ऐसी कैफियत में रिस्क ना लें, क्योंकि hypoglycaemia is more dangerous than hyperglycaemia.
Dangerous definitely it is.
Ji हाँ।
तो अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी देखते हैं कि अजान का वक्त करीब है तो कुछ नहीं होता, सुला दो, लिटा दो, लेकिन अजान का वक्त दूर है तो फिर मैनेज डिफरेंटली।
जी जी हाँ, बिल्कुल इस तरह से।
अच्छा, तो अब अब सिक्सटी से नीचे होने लगे तो चाहे वक्त कुछ भी हो,
सिक्सटी तो मैंने एक थोड़ा सा सेफ साइड पे कहा है, हम इसको फिफ्टीज़ में, डॉक्टर्स जो इसको फिफ्टीज़ से नीचे प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन पेशेंट को हम सिक्सटीज़ के बाद अलार्मिंग साइन के तौर पर कहते हैं कि भाई आप सिक्सटीज़ में कंसिडर करें कि जो काम कर रहे हैं, जो एक्टिविटी कर रहे हैं उसको थोड़ा कम कर दें,
सही। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी आपने कहा कि हम लोग कहते हैं कि उनको सहरी थोड़ी सी चेंज करनी, सहरी में क्या डालना पड़ेगा?
चेंज करना है। बिल्कुल। सहरी में देखें, हम पूरा साल जब अपने पेशेंट्स को खाने पीने को कहते हैं तो उनको हम पराठे से मना करते हैं।
हम्म।
सहरी में हम अब रिकमेंड करते हैं पराठा।
हाय क्या बात है, सहरी में पराठे।
इसके स, बिल्कुल इसके साथ वो ब्रेड लेते हैं तो हम आम तौर पर बटर और मार्जरीन से मना करते हैं।
ओके। हम्म।
सहरी में हम उसको रिकमेंड करते हैं कि लीजिए। इसके साथ थोड़ा सा ज़्यादा खाने को भी रिकमेंड करते हैं।
हम्म। अच्छा।
और उसका तरीका हम ये रखते हैं कि जैसे आप फ़र्ज़ करें कि रोज़ा बंद होने में कुछ 15 मिनट्स बाकी हैं, तो आप कोशिश करें कि इतना स्लो खाइए कि आपका आखिरी दो तीन मिनट में जो है आप उसको वाइंड अप करें, ना कि ये कि आप आधा घंटा पहले खा लें।
हम्म।
सही,
उससे ही आपको जो है ज़ोहर से आ,
आगे तक आराम से चल ठीक है, चलिए डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का और आपने हमारे I am sure diabetic जितने पेशेंट्स होंगे उनके काफ़ी सारे मसाइल आपने हल कर दिए और अच्छी बात यह है कि डायबिटीज़ जैसा डिज़ीज़ जो है वो किसी और सीज़न में तो कंट्रोल हो ना हो, रमज़ान में लोगों का काफ़ी कंट्रोल हो जाता है।
आराम से चल सकते हैं बिल्कुल।
सही, एक और फ़ायदा है रोज़ा रखने का। व्यूअर्स वक्त हो गया एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा, will be right back.